हेलो friends मैं आवीन है और आज हम बात करेंगी अपने बाइक के बार हूं कि अब़ाइक में भी suchen काम कराने जा रहा हूं दोतिन तो तो सबसे पहला काम तो यह है कि मैं इस बाइक में टायर चेंज करने जा रहा हूं टायर जो है इसके गिश चुके है और बहुत सारे कट भी लग गए इस टायर में छेद वगर हो गए है जैसे दिखाजा हूँ है आपको यहां पे छेद है इसके अलावा छोटे मोंटे बहुत सारे छेद यहां पे कट लगा हुआ है काफी बड़ा और दिखाओं कि यहां पर है कट एस छोट छोटे बहुत सारे कट आपको टायर में देखने को मिल जाएंगा और पिछले दो दिनों में चार बार पंचर बनवा चुका हूँ है इसका तो इसलिए मैंने सोचा कि टायर करवा लूँ तो मैं सोरूम पर जाओंगो टायर चेंज करवाने और सोचा है मैंने MRF का ही टायर लगवाने का या फिर मिसलीन का इनकी ग्रिप और परफॉर्मेंस काफी अच्छी होती है पहले से भी बाइक के साथ मुझे MRF का ही टायर देखने को मिले थे 318 की आप यह दे प्राइस बेखते हैं आगे के टायर अग बिल्कुल सही कंडिशन में देख सकते हैं बाव नजार चल चुकी है यह बाइक कुछ ऐसा है बाव नजार चलने के बाद अब टायर चेंज करवा देता हूं मैं कूंकि काफी दिक्कत हो रही है इस टायर के साथ में अब मुझे च MRF का यह जो टायर है यह है नाइलोन जैपर सी यह टायर में अंडर वाया है और यह ट्यूप टायर है साइज आपको दिखा देता हूं टीन अटायर है और जैसा है यह टायर काफी सही है कि इससे पहले विजी टायर था इस बाईक में तो काफी सारे टायर देखे मैंने मैंने एपर ला का टायर देखा मिसलीन और भी बहुत सारे जेके बहुत सारे टैर मैंने देखे और मैंने यही टैर चूज किया हाला कि सोरूम वाले मेरे को बोल तरहे थे कि यह टाइड मत डलवाओ ज्यादा तर वो सी एट और अपोलो के लिए जा रहे थे इमिरे वन्होंने मेरे को बताय भी नहीं तो फिर भी मैंने उनसे मांगा और साइड इस पर मार्जिन कम मिलता है इसलीए इस टैर को सजिस्ट नहीं कहते हैं具 thoroughly मैंने मार्जिन जादा मिलता हूँ, फिर भी मैंने इन डलवाया और पहले भी यह मैं यूज कर चुका हूं तो इसलिए मैंने इसी टायर को डलवाना सही समझा तो यह था छोटा सा वीडियो बाकी एक्सपिरिंस तुम आपको मैं बताई चुका हूं काफी अच्छा है ग्रिप काफी अच्छी है इस टायर की यह है मेरी माइक अभी अंदर ख जरू कर दिनाफ